बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं 11th class physics chapter number 8। और बच्चों आज का जो हमारा टॉपिक है वो है ultrasound waves के बारे में। पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि आज आप क्या-क्या सीखने वाले हैं। नंबर 1 पे ultrasound waves का इंट्रोडक्शन, ठीक है। उसके बाद दो मेथड आपको बताऊंगा, कौन से दो ऐसे मेथड हैं जिनसे आप ये ultrasound waves को प्रोड्यूस कर सकते हैं, ठीक है। उन दो मेथड में से एक मेथड जो piezoelectric method है, इसको हमने डिटेल के साथ डिस्कस करना है, ठीक है। और जो सेकंड मेथड है इसमें कुछ ऐसी चीज़ें आ जाती हैं जो कि आप इससे नेक्स्ट लेवल में स्टडी करेंगे, इसलिए जस्ट इसका इंट्रोडक्शन डिस्कस करेंगे, ठीक है। अच्छा, उसके बाद फिर आप देखेंगे कि कौन से ऐसे मेथड्स हैं जिनसे डिटेक्ट किया जा सकता है ultrasound waves को, जिसमें एक तो transducer है हमारे पास, ये डिवाइस, इसको इसकी वर्किंग को डिस्कस करेंगे, फिर kundtstube को डिस्कस करेंगे, ठीक है। ये दो मेथड से हम ultrasound waves को डिटेक्ट कर सकते हैं। लास्ट में हमने बात करनी है जी इसके uses की, कि ultrasound waves को हम किस तरह से यूज़ कर सकते हैं। ओके बच्चों, स्टार्ट करेंगे हम इसके इंट्रोडक्शन से। ओके, देखो बच्चों, ultrasound waves जो है ना, ठीक है, आ, इसको हम तीन कैटेगरीज में लेते हैं। आसान से स्टार्ट करते हैं। साउंड, साउंड क्या होता है? ऐसी ये वाइब, ऐसी वेव्स होती हैं जिनकी फ्रीक्वेंसी 20 हर्ट्ज से लेकर 20 किलो हर्ट्ज या 20,000 हर्ट्ज के दरमियान होती है, क्योंकि इंसानी कान जो एक आवाज़ को सुन सकता है उसकी कम से कम फ्रीक्वेंसी होती है 20 हर्ट्ज और ज़्यादा से ज़्यादा 20,000 हर्ट्ज या 20 किलो हर्ट्ज होती है, ठीक है। अब इस फ्रीक्वेंसी के अंदर अंदर अगर हमारे पास कोई वेव्स आएंगी तो हमें वो हम सुन सकते हैं, वो हमारे लिए साउंड है, हमारे लिए वो साउंड है, ठीक है। अगर इससे ज़्यादा होगी या इससे कम होगी तो हम नहीं सुन सकते, ठीक है। अब बात आती है इससे नीचे वाली जो हमारे पास वेव्स हैं या इससे ऊपर हाई फ्रीक्वेंसी की जो वेव्स हैं, फिर वो क्या होती हैं। जो लफ्ज़ इन्फीरियर है, आप जानते हैं इन्फीरियर मतलब लो में आता है, कम में, ठीक है। तो साउंड या सोनिक, इसको आप एक ही टर्म समझें। इंफ्रासोनिक, इंफ्रा इंफीरियर से निकला और सोनिक साउंड से। इंफ्रासोनिक का मतलब है कि हमारे पास ये ऐसी वेव्स हैं जिनकी फ्रीक्वेंसी साउंड से कम है। सोनिक मतलब आप समझ लीजिए साउंड, ठीक है। इंफ्रा इंफीरियर से, इंफीरियर मतलब लो, तो इंफ्रासोनिक यानी जिसकी फ्रीक्वेंसी सोनिक से कम है, साउंड से कम है, तो वो वेव जिनकी फ्रीक्वेंसी 20 हर्ट्ज से कम है वो हमारे पास कहलाती हैं इंफ्रासोनिक, क्योंकि इंसान की जो सुनने की फ्रीक्वेंसी स्टार्ट होती है वो 20 हर्ट्ज से स्टार्ट होती है, इससे नीचे, ठीक है, तो इससे नीचे वाली को हम बोलेंगे इंफीरियर, ठीक है, इंफ्रासोनिक। ओके, तो इसकी फ्रीक्वेंसी जो है मैंने आपको बता दी है 20 हर्ट्ज से कम होती है, और जो साउंड है हमारे लिए वो साउंड जिसकी फ्रीक्वेंसी 20 हर्ट्ज से लेकर 20,000 या 20 किलो हर्ट्ज तक होती है। फिर अल्ट्रा का मतलब हाई में आता है, अप में आता है, अबव में आता है, ठीक है। अल्ट्रा का मतलब आप ले सकते हैं कुछ ज़्यादा, कुछ एक्स्ट्रा हो आपके पास, ठीक है। तो जैसे आपने सुना होगा अल्ट्रा पावर बैटरी, यानी ज़्यादा पावर वाली बैटरी। अब ultra mean high greater, ultrasonic जो सोनिक से ज़्यादा हो, सोनिक मीन साउंड, ठीक है। तो जिसकी वो वेव्स जिनकी फ्रीक्वेंसी 20,000 हर्ट्ज से ज़्यादा हो, क्योंकि देखो हमारे लिए सोनिक क्या है, 20 से लेकर 20,000 हर्ट्ज तक सोनिक है, ठीक है। तो अल्ट्रासोनिक मतलब इससे ऊपर, इससे ज़्यादा, इससे अबव, तो फिर 20 तक तो साउंड है, फिर 20 से ऊपर वाली फिर क्या होगी, अल्ट्रासोनिक। तो इसीलिए हम कहते हैं कि ऐसी वेव जिनकी फ्रीक्वेंसी, ऐसी साउंड वेव जिनकी फ्रीक्वेंसी हमारे पास 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज से या 20 किलो हर्ट्ज से ज़्यादा होती है, उनको हम अल्ट्रासोनिक कहते हैं, ठीक है बच्चों। उसके बाद फिर हम बात करते हैं जी कि हम इसको किस तरह से प्रोड्यूस कर सकते हैं, ठीक है। और इसके ऊपर बड़ी डिटेल से बात की गई है, जो कुछ बुक्स के अंदर स्पेशली जो हमारे पास balochistanboard की बुक है बड़ी डिटेल से बात की गई piezoelectricity के ऊपर, kpk और फेडरल के अंदर भी बड़ी डिटेल से इसके ऊपर बात की हुई है, ठीक है। तो अभी हम इसकी जो है वो डिटेल से पढ़ेंगे। दो मेथड है, एक हमारे पास piezoelectric method है, दूसरा by applying the magnetic field to the crystal, ठीक है। दो मेथड है। जो by applying magnetic field to the crystal है वो आपको बस इतना याद रखना है कि कोई एक ख़ास किस्म की क्रिस्टल होती है, उसके ऊपर मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई की जाती है, वो वाइब्रेट होती है और वाइब्रेशन से जो साउंड प्रोड्यूस होती है, ठीक है, वो हमारे पास उनकी फ्रीक्वेंसी जो होती है वो 20,000 हर्ट्ज से अबव होती है, तो हम कहते हैं कि इसने ultrasound waves को प्रोड्यूस किया। फिर आता है जी piezoelectric method. अब ज़रा इसको समझिएगा, इसको हमने डिटेल से पढ़ना है बच्चों। piezoelectric method पे अगर इसके नाम पे गौर करें तो ये दो इस पार्ट से मिलकर बना है, पीजो प्लस इलेक्ट्रिक। पीजो का मतलब होता है प्रेशर या स्ट्रेस, ठीक है, और इलेक्ट्रिक का मतलब इलेक्ट्रिसिटी। इसीलिए हम कहते हैं कि piezoelectric क्या है, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस्ड बाय प्रेशर, यानी एक ऐसा करंट है, ऐसी इलेक्ट्रिसिटी है जो कि प्रेशर से बनती है। अब यहाँ बहुत सारे बच्चों के माइंड में ये कन्फ्यूजन आती है कि प्रेशर से कैसे इलेक्ट्रिसिटी बन सकती है। तो पहले मैं आपको एक छोटी सी एग्जांपल्स देता हूँ रियल लाइफ से, उसके बाद फिर मैं इसकी तरफ आता हूँ। बच्चों अक्सर आपने देखा होगा जो एक लेटर है जिसे हम आग वगैरह जलाते हैं, हम इसे क्लिक करते हैं, उसमें से एक आवाज़ आती है आपको क्लिक की, ठीक है, और वो क्या होता है, साथ ही गैस भी आ रही होती है, तो एक स्पार्क प्रोड्यूस होता है, वो गैस को जलाता है और आग लग जाती है, ठीक है। इसके अलावा आपने घर के किचन में देखा होगा वो पिस्टल सा जिसके साथ वो लेडीज़ चूल्हे को ऑन करती हैं गैस को, ठीक है, और साथ ही वो चलाती हैं पिस्टल, वो आग लग जाती है। वो बेसिकली एक स्पार्क आ रहा होता है उसके अंदर, ठीक है ना। अच्छा, तो उसके अंदर एक छोटी सी, अगर आप उसको तोड़ें लेटर को आप, क्योंकि लेटर तो इजीली आपको मिल भी सकता है कहीं से, आप उसको तोड़ो, उसके अंदर छोटी सी एक डिवाइस होती है ब्लैक कलर की, उसके साथ एक बटन होता है, उसको ऐसे प्रेस करते हैं, एक क्लिक की आवाज़ आती है और एक वायर निकल रही होती है जिस वायर से वो स्पार्क बाहर आता है। बेसिकली उसके अंदर एक piezoelectric मटेरियल रखा होता है, ठीक है, और एक स्प्रिंग की हेल्प से हमने ज़ोर से उसके ऊपर ऐसे स्ट्राइक करते हैं। जब ज़ोर से उसके ऊपर स्ट्राइक करते हैं ना ऐसे, तो हमने उस piezoelectric मटेरियल के ऊपर जो है वो उसको हिट कर दिया। हिट करने से उसमें करंट प्रोड्यूस होता है, एक स्पार्क प्रोड्यूस हुआ, वो स्पार्क आया। अब उसको आप चाहें जिस मर्जी पर्पज़ के लिए इस्तेमाल कर लें, चाहे आप उससे घर का चूल्हा जला लें, चाहे आप उसको उसको अपने लेटर में से मौजूद गैस थोड़ी सी दे के वहाँ से स्पार्क आया उसको जला लें, ठीक है, वो आपकी मर्ज़ी है, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पर क्या हुआ, हमने एक स्ट्रेस अप्लाई किया, एक प्रेशर अप्लाई किया उस piezoelectric मटेरियल के ऊपर, उससे स्पार्क प्रोड्यूस हुआ और उसकी हेल्प से हमने आग को जलाया, ठीक है बच्चों। तो अब यहाँ पर भी ऐसे ही है। अब देखिए ये हमारे पास एक piezoelectric मटेरियल है, ठीक है। मैं अभी समझाता हूँ कि ये कैसा मटेरियल होता है, अभी बड़ी डिटेल से इसके बारे में बात करेंगे, ये होता क्या है वो भी आपको बताता हूँ। एक यहाँ पर ये मेटल की बनी प्लेट रखी हुई है और एक ये यहाँ पर रखी हुई है, ठीक है। उन दोनों के दरमियान में ये piezoelectric मटेरियल है। जब इसके ऊपर स्ट्रेस आती है ना, इसके ऊपर प्रेशर आता है, ठीक है, तो उसकी वजह से क्या होता है, इसके दो एंड्स के ऊपर ना ये पॉजिटिव और एक प्लेट जो है वो नेगेटिव, इस पर पोटेंशियल आ जाता है, पोटेंशियल का डिफरेंस क्रिएट हो जाता है। तो आप सब जानते हैं कि जब पोटेंशियल का डिफरेंस क्रिएट हो जाता है, अगर आप अलाउ करते हैं किसी भी किसी भी ज़रिए, आप यहाँ बल्ब लगा लें, यहाँ पर गैल्वेनोमीटर लगा लें, कोई डिवाइस लगा लें, उसको अलाउ करेंगे करंट के, वो हाई से लो की तरफ फ्लो कर जाएगा, ठीक है। आप चाहें यहाँ पे बल्ब लगा लें, बुक में यहाँ पे बल्ब की एग्जांपल दी हुई, मैंने यहाँ पे एक यहाँ पे गैल्वेनोमीटर लगाया जो कि एक स्मॉल करंट को डिटेक्ट करेगा यहाँ से, ठीक है। तो वो यहाँ से इसकी ऐसे डिफ्लेक्शन शो हुई, इसका मतलब यहाँ पे यहाँ पर कुछ करंट जो है वो प्रोड्यूस हुआ था, सही है। अच्छा, अब ये सारा होता कैसे है, piezoelectric मटेरियल क्या होता है? ये ख़ास किस्म का मटेरियल होता है, इसका फार्मूला होता है एस आई ओ फोर, इसको क्वार्ट्स कहा जाता है, ठीक है, क्वार्ट्स, ठीक है ना। तो ये क्वार्ट्स क्रिस्टल है, इसका फार्मूला एस आई ओ फोर होता है, ठीक है। और अगर इसकी क्रिस्टल को हम देखें तो एक फेस इसका ऐसा मिलता है, मुख्तलिफ फेसेस हैं, एक फेस इसका ऐसा मिलता है जहाँ पर आपको कुछ इस तरह से इसके एटम्स की अरेंजमेंट नज़र आएगी, ठीक है, इस तरह से, राइट। अच्छा, अब हम क्या करते हैं, इस piezoelectric मटेरियल को या इसको, ये जो क्वार्ट्स की क्रिस्टल है, इसको हम इसका एक पोर्शन जो है ना, सिर्फ ये एक रिंग जो है वो मैं यहाँ पर शो कर देता हूँ, ठीक है। अब मैं आपको यहाँ पे ये चीज़ सिखाऊंगा कि आखिर ऐसा क्या होता है इसके अंदर कि इसके ऊपर स्ट्रेस आने से इसमें पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट हो जाता है और पोटेंशियल डिफरेंस से फिर करंट फ्लो करता है, ठीक है। अब वो चीज़ आपको मैंने समझानी है, तो बच्चों ज़रा गौर से देखना आप ज़रा।
अब यहाँ पर इस ये ये बना होता है सिलिकॉन से और ऑक्सीजन से, और ये एक पोलर मॉलिक्यूल बनता है जहाँ पे सिलिकॉन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज होता है, ठीक है, और ऑक्सीजन के ऊपर नेगेटिव चार्ज होता है, पार्शियल पॉजिटिव पार्शियल नेगेटिव, ठीक है। अच्छा, मैंने वैसे ये पॉजिटिव नेगेटिव शो किए हैं। अच्छा, तो होता क्या, आप यहाँ से इसकी एक ट्रायंगल बनाएं, ये कुछ इस तरह की, ये इसकी सिलिकॉन वाले की ऐसी एक ट्रायंगल बनती है, यहाँ पॉजिटिव, यहाँ पर पॉजिटिव, यहाँ पर पॉजिटिव, तो ये सारा रीजन एक पॉजिटिव बनता है। इसका सेंटर में मिड में भी क्या चार्ज होगा, पॉजिटिव चार्ज होगा ऐसे, ठीक है। अच्छा, फिर उसके बाद अगर हम इस ब्लैक वाले एटम्स को देखें, ऑक्सीजन वाले को, तो ऑक्सीजन वाले भी कुछ इसी तरह से होते हैं, ऐसे अरेंज, ठीक है, ये इस तरह से, ऐसे, और ये इस तरह, नेगेटिव नेगेटिव और ये नेगेटिव। इसका भी जो सेंटर होता है ना वहाँ पर, यहाँ पे मैंने अब शो नहीं कर सकता इसको, तो चलो मैं यहीं पे थोड़ा नीचे बना देता हूँ, आप समझें कि एक ही पॉइंट के ऊपर पॉजिटिव नेगेटिव पड़े होते हैं, तो ये न्यूट्रल होता है, ठीक है। पॉजिटिव और नेगेटिव जो है ना, जो इसका इफेक्ट है वो एक ही पॉइंट के ऊपर होता है, वो तकरीबन कैंसिल कर देते हैं, कोई पॉजिटिव नेगेटिव यहाँ पर नहीं होता। लेकिन जब कभी स्ट्रेस हम अप्लाई करते हैं इसके ऊपर, ठीक है, मान लीजिए ऊपर से इस तरह कहीं से स्ट्रेस आ गई, तो इनकी तरतीब जो है वो चेंज हो जाती है। अब पहले इसी पॉइंट के ऊपर पॉजिटिव आ रहा था और इसी पॉइंट के ऊपर नेगेटिव आ रहा था। अब लेट सपोज आपने इसको ऐसे प्रेस कर दिया, ऐसा प्रेस करने से क्या होगा, पॉजिटिव चार्ज ऊपर की तरफ शिफ्ट हो जाएगा और नेगेटिव चार्ज नीचे की तरफ शिफ्ट हो जाएगा। फिर सुन लें, ये मैंने दो ट्रायंगल्स बनाई हैं, एक ये पॉजिटिव चार्ज वाली जिसका सारा रीजन पॉजिटिव होगा, यहाँ पर भी सेंटर में भी पॉजिटिव चार्ज ही है, सही है। अच्छा, अब एक ये नेगेटिव चार्ज वाली ट्रायंगल है, इसका भी सारा नेगेटिव नेगेटिव होने की वजह से सेंटर में नेगेटिव ही आएगा। नॉर्मल सिचुएशन के अंदर पॉजिटिव नेगेटिव एक दूसरे के एग्जैक्टली ऊपर आ रहे होते हैं, कोई चार्ज नहीं है, ठीक है, न्यूट्रल है, पॉजिटिव नेगेटिव दोनों मौजूद हैं, एक दूसरे को इफेक्ट को कैंसिल करते हैं, यहाँ पर ये न्यूट्रल है। अब जब कभी प्रेशर आता है ऊपर से भी नीचे से भी ऐसे पुश होता है, तो पुश होने से क्या होगा, जब ये नीचे जाएगा, यानी यहाँ के बजाय ये अब नीचे शिफ्ट हो गया यहाँ पर, ये इधर, तो ये जो इसके अंदर मौजूद एक पॉजिटिव चार्ज था वो भी इसी के साथ साथ नीचे शिफ्ट हो गया, मान लीजिए यहाँ पर शिफ्ट हो गया, ठीक है। अच्छा, अब नीचे से इस, इस एज को जब ऐसे पुश मिला ऊपर को, तो ये ट्रायंगल जो है वो थोड़ी सी ऊपर शिफ्ट हो जाएगी, ये, ये यहाँ पर शिफ्ट हो जाएगी, ये ऐसे। तो जो नेगेटिव चार्ज था वो यहाँ से शिफ्ट हो गया अब ऊपर के रीजन में। अब देखें, अब पॉजिटिव चार्ज नीचे की तरफ शिफ्ट हो गया और नेगेटिव चार्ज जो है वो ऊपर की तरफ शिफ्ट हो गया, तो यहाँ पर एक पोटेंशियल का डिफरेंस क्रिएट हो गया। बच्चों ये वजह है कि जब यहाँ पर पोटेंशियल का डिफरेंस बन जाता है, अगर हम अलाउ करते हैं किसी भी तरह से इसको इसके साथ कनेक्ट करते हैं, ठीक है, तो यहाँ से करंट इसकी तरफ फ्लो करेगा या स्पार्क प्रोड्यूस होगा। समझ गए? अब मैं फिर से बता देता हूँ एक बार बच्चों, ये जो हमारे पास piezoelectric method है, इसमें हम ख़ास किस्म के क्रिस्टल इस्तेमाल करते हैं जिसको हम क्वार्ट्ज कहते हैं, ठीक है। ये क्वार्ट्ज की जो क्रिस्टल है इसका फार्मूला होता है एस आई ओ फोर, ठीक है। अब ये ऐसी हमारे पास मटेरियल होता है जिसको piezoelectric मटेरियल कहते हैं। जब इसके ऊपर स्ट्रेस अप्लाई की जाती है, ठीक है, तो स्ट्रेस अप्लाई करने से इसके अंदर पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट हो जाता है और पोटेंशियल डिफरेंस को अगर हम कनेक्टेड कर देते हैं हाई को लो से, यानी करंट को फ्लो करने का पाथ दे देते हैं, तो करंट यहाँ से फ्लो करता है। बल्ब लगाओगे तो बल्ब जल जाएगा, गैल्वेनोमीटर लगाया तो वो डिफ्लेक्शन शो करेगा, मतलब यहाँ से कुछ करंट पास किया, समझ गए? ओके, तो अब इसमें ऐसा क्या था, उसकी वजह मैंने आपको बता दी कि piezoelectric मटेरियल की जो क्रिस्टल होती है उसको एक, एक ख़ास फेस से अगर आप देखें तो कुछ इस तरह की आपको दिखाई देगी, ठीक है। अब ये इस तरह की शेप के अंदर होती है। अब नॉर्मल सिचुएशन के अंदर जब ये एटम अपनी पोजीशन के ऊपर पड़े होते हैं, ठीक है, तो इस सिचुए-, इस सिचुएशन में यहाँ पर जो सेंटर का रीजन होता है वो नॉर्मल होता है, सॉरी न्यूट्रल होता है। लेकिन जब कभी स्ट्रेस आ जाती है ऐसे, तो ये एटम जो है अपनी जगह से शिफ्ट हो जाते हैं, ये वाला ऊपर शिफ्ट हो जाएगा, ये वाला नीचे शिफ्ट हो जाएगा। उससे क्या होगा कि एक सेंटर पॉइंट पे जो पॉजिटिव नेगेटिव पहले एक ही जगह पर पड़े हुए थे और न्यूट्रल किया हुआ था, अब वो पॉजिटिव नीचे को और नेगेटिव ऊपर को शिफ्ट हो गया। नीचे वाला पॉइंट हाई पोटेंशियल पर चला जाएगा, ऊपर वाला पॉइंट लो पोटेंशियल पर चला जाएगा, और इस तरह से यहाँ पोटेंशियल का डिफरेंस क्रिएट हो जाएगा। और पोटेंशियल के डिफरेंस क्रिएट होने की वजह से अब यहाँ से करंट जो है नीचे से ऊपर फ्लो कर सकता है। अगर हम इसको अलाउ करते हैं किसी बल्ब के थ्रू, किसी भी तरीके से हम अलाउ करते हैं, हाई को लो से कनेक्ट करते हैं, तो यहाँ से करंट फ्लो करता हुआ जाएगा। ठीक है बच्चों, ये था हमारे पास piezoelectric method. अब हम इसी का ना इसी का रिवर्स देखें। पहले आपको ये समझाना ज़रूरी था, ये समझ आएगा तो फिर आपको इसका इन्वर्स समझ आएगा, ठीक है। हमारा जो मेन काम है ना हमारा इससे है। अब इन्वर्स ऑफ piezoelectric, यहाँ पर क्या होता था, हम स्ट्रेस अप्लाई करते थे, हम प्रेशर अप्लाई करते थे और हमें एज ए रिजल्ट जो है वो पोटेंशियल डिफरेंस मिलता था। अब की बार क्या करते हैं, ऐसे ही piezoelectric मटेरियल को इसके ऊपर और नीचे ऐसे ही मेटल की प्लेट्स लगी हुई हैं, अब हम इसको एक एसी वोल्टेज अप्लाई कर देते हैं इसके दोनों प्लेट्स के दरमियान, ठीक है। हम इसको वोल्टेज दे रहे हैं तो उसके रिएक्शन के तौर पे अब ये जो इसकी क्रिस्टल है ना वो ऑसिलेट करेगी, वो वाइब्रेट करती है और उसकी वाइब्रेशन से जो है ना फिर हमारे पास ये ultrasonic waves प्रोड्यूस होती हैं। समझ गए? फिर से सुने, यहाँ पर क्या होता था, हम स्ट्रेस अप्लाई करते थे और स्ट्रेस अप्लाई करने के नतीजे में यहाँ पर जो है वो पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट होता था। अब की बार हम जो है वो एसी वोल्टेज अप्लाई करते हैं जिसकी वैल्यू कंटिन्यूसली वेरी करती है, कभी ज़्यादा होती है कभी कम होती है, उसी वजह से ये ऑसिलेट भी करता है, ठीक है। इस तरह से एक्सपेंड होगा ऐसे कॉन्ट्रैक्ट से, ठीक हो गया। इसमें भी इस तरह से वाइब्रेशंस आती हैं क्योंकि हमने यहाँ पर एसी वोल्टेज अप्लाई कर दी जिसकी वैल्यू लगातार चेंज होती रहती है। अच्छा बच्चों, तो अब की बार हम वोल्टेज अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है, और वो ऐसे वाइब्रेट कर रही है और उसकी वाइब्रेशन से वेव्स प्रोड्यूस होती हैं। वो वेव्स जो है उनकी फ्रीक्वेंसी बीस हज़ार हर्ट्ज से ज़्यादा होती है और इस तरह से हम ultrasound waves को प्रोड्यूस कर लेते हैं, ठीक है। और सेकंड मेथड मैंने आपको बताया, सेकंड मेथड को हमने यहाँ डिस्कस नहीं करना, बस उसका इंट्रोडक्शन देख लें कि हम मैग्नेटिक फील्ड को एक खास किस्म की क्रिस्टल के ऊपर अप्लाई करते हैं जिसकी वजह से वो ऑसिलेट करती है और ऑसिलेट करने से हमारे पास वाइब्रेशंस की वजह से वेव्स प्रोड्यूस होती हैं जिनकी फ्रीक्वेंसी बीस हज़ार हर्ट्ज से ज़्यादा होती है। अच्छा, अब ये चीज़ें हमने देख ली, उम्मीद है आपको ये चीज़ समझ आ गई होगी। अब नेक्स्ट पॉइंट है हमारा मेथड ऑफ detection, हम किस तरह से डिटेक्ट कर सकते हैं इन ultrasound waves को, ये भी एक शार्ट क्वेश्चन के तौर पे आ सकता है, ठीक है। ये बता दूं आपको piezoelectricity क्या होती है, एज अ शार्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपसे। इन्वर्स piezoelectric इफेक्ट क्या होता है, ये आपसे एज अ शार्ट पूछा जा सकता है। आपसे यूँ क्वेश्चन आ सकता है how can we produce the ultrasound waves, ठीक है, उसमें से आपने कोई भी एक मेथड लिख देना है, सही है। अच्छा है कि आप piezoelectric method लिखें। इसके अलावा शार्ट क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि हम किस तरह से आ, जो ultrasound waves हैं उनको डिटेक्ट कर सकते हैं। क्वेश्चन यूँ भी आ सकता है कि जो हमारे पास transducer, इसका नाम सेकंड नेम transducer है, कि हम किस तरह से transducer का इस्तेमाल करते हुए हम डिटेक्ट कर सकते हैं ultrasound waves को। क्वेश्चन यूँ भी आ सकता है कि piezoelectric detection मेथड को एक्सप्लेन करें। तो इस तरह से डिफरेंट मेथड है हमारे पास, क्वेश्चन बन के आ सकता है। kundtstube का भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि हम इसको किस तरह इस्तेमाल करते हैं for detection of ultrasound waves की, ठीक है। अब बहुत सिंपल और आसान है बच्चों, ये हमारे पास एक ऐसी डिवाइस है आपके सामने नज़र आ रही है आपको। यहाँ पर इस जगह के ऊपर क्वार्ट्ज क्रिस्टल लगी होती है। क्वार्ट्ज मैं बता चुका हूँ क्वार्ट्ज क्या होता है, बड़ी डिटेल से बात की है, ऐसा ही है फोर, ठीक है, क्वार्ट्ज क्रिस्टल यहाँ पे लगी होती है, ठीक है। अच्छा, इन सब का कनेक्शन लेके आपको ये वायर नज़र आ रही है, ये वायर इस तरह से इकट्ठी होकर यहाँ से बाहर आती है। अब होता क्या है कि अगर आपने डिटेक्ट करनी है कि किसी रीजन में ultrasound waves पाई जाती हैं या नहीं पाई जाती, तो आप क्या करेंगे बच्चों, आप ये करोगे कि उसको जो ultrasonic waves हैं वो इसके ऊपर स्ट्राइक कराएंगे, ठीक है। इसके ऊपर जब ultrasonic waves पड़ेंगी तो क्या होगा, ये जो क्वार्ट्ज की क्रिस्टल है ना, ठीक है, ये करंट प्रोड्यूस करेंगी, ठीक है। इसके ऊपर एक स्ट्रेस अप्लाई हुई ना, एक तरह से वाइब्रेशन आई, इसको उसको प्रेस किया, तो अभी अभी तो सिखाया था आपको मैंने यहाँ पे piezoelectricity में कि जब इसके ऊपर स्ट्रेस आती है, ठीक है, तो स्ट्रेस आने की वजह से क्या होता है, इसमें पोटेंशियल का डिफरेंस क्रिएट हो जाता है। अगर आप अलाउ करते हैं इसको फ्लो करने हुए करंट को हाई से लो से कनेक्ट करते हैं तो करंट उसमें फ्लो कर जाता है। तो यहाँ पर इसके ऊपर जो ultrasonic waves आके पड़ती हैं तो उसकी वजह से क्या होता है जी, यहाँ पर इसके अंदर किसी तरह की कुछ स्ट्रेस अप्लाई हो जाती है। उसके अप्लाई होने से क्या होता है, इसके अंदर जो है वो करंट प्रोड्यूस होता है और वो सारे करंट जो है वो यहाँ से फ्लो करते हुए बाहर आते हैं। अब वो बहुत कम करंट होता है, ठीक है, हम उसको एम्पलीफाई करते हैं, ठीक है, और एम्पलीफाई करके हम उसको डिटेक्ट करते हैं। अब उसकी हेल्प से आपको पता चल जाता है कि यहाँ पर ultrasound waves मौजूद हैं या मौजूद नहीं हैं। अच्छा, उसके बाद जो सेकंड है हमारे पास मेथड, वो kundtstube है। बहुत सिंपल और आसान सा बच्चों, ये ग्लास की बनी हुई एक ट्यूब होती है जिसके अंदर एक ख़ास किस्म का पाउडर होता है जिसका नाम होता है लाइकोपोडियम, ठीक है, ये पाउडर होता है। हम क्या करते हैं, ultrassound waves जब इसमें से पास कराते हैं, ठीक है, तो इसके अंदर जो मौजूद पाउडर है ना वो वाइब्रेट करना स्टार्ट कर जाता है, ठीक है। जिस पॉइंट के ऊपर नोड बनेगा वहाँ पर ये इकट्ठा होना शुरू हो जाता है पाउडर, ठीक है, कलेक्ट होना शुरू हो जाता है। और जिस पॉइंट के ऊपर एंटी नोड बनता है ना उस पॉइंट से ये जो है वो ब्लो ऑफ होना शुरू हो जाता है, यानी वहाँ से उछलना शुरू हो जाता है और दूसरी तरफ उछलना उभरना शुरू हो जाता है, ठीक है। तो इस तरह से भी आप इनको डिटेक्ट कर सकते हैं ultrasound waves को। लेकिन इसका प्रॉब्लम यह है कि ये ultrasound waves की अगर बहुत हाई फ्रीक्वेंसी होगी तो आप इसको इस्तेमाल नहीं कर सकते। मतलब ultrasound की जो लो फ्रीक्वेंसी है, करीब करीब की फ्रीक्वेंसी है, ठीक है, आप यानी ट्वेंटी हर्ट्ज, ट्वेंटी किलो हर्ट्ज से करीब करीब की फ्रीक्वेंसीज़ को आप इसकी हेल्प से डिटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है बच्चों। तो ये आपने दो मेथड सीख लिया। उसके बाद फिर हम बात करेंगे इसकी uses की। तो सबसे पहला यूज़ जो है वो इसका, वो आप क्या करते हैं जी, non destructive testing of metals, ठीक है। अब देखो बच्चों, मेटल्स जब आप बनाते हैं, ठीक है, तो उसके अंदर से कहीं लेट सपोज कोई बड़ी हैवी किस्म की आप शीट बना रहे हैं मेटल की, जिसको आपने किसी भी इंस्ट्रूमेंट के लिए इस्तेमाल करनी है, उसके अंदर किसी किस्म का कोई डिफेक्ट नहीं है, कहीं पे कोई खला नहीं है, कहीं पे उसमें कोई कैविटी नहीं है, ये चेक करने के लिए आप इस्तेमाल करते हैं हमारे पास ultrasound waves को। चलिए आपको मैं सिखा देता हूँ। अब ये हमारे पास एक मेटल का पीस है, इसमें यहाँ पर ये छोटा सा एक कैविटी बनी हुई है, छोटी सी कैविटी, ये इसमें डिफेक्ट है, ठीक है। अब आपने ultrasound waves को यहाँ से सेंड किया, ये सेंडर है, और यहीं से वापस रिसीव भी होती है इसी एंड के ऊपर, तो एक ख़ास टाइम के बाद जो है ना वो आपको ये रिसीव हुई है, ठीक है। फिर आप आहिस्ता आहिस्ता इसको नीचे लेके आ रहे हैं, यहाँ से सेंड हुई, उतने ही टाइम के बाद रिसीव हुई। फिर जब इस पोजीशन के ऊपर आए तो इधर से जाते हुए अब यहाँ पर ये कैविटी आ गई, तो ये यहीं से रिफ्लेक्ट होकर वापस आपके पास आ जाएगी। तो अब यहाँ पर आने वाली जो वेव है वो जल्दी रिफ्लेक्ट होकर वापस आ गई, जो इस चीज़ को इंडिकेट करेगी कि यहाँ पर इस रीजन के अंदर कहीं ना कहीं कोई डिफेक्ट मौजूद है, ठीक है। अब इसको ग्राफिकली ऑब्जर्व करने के लिए हमने साथ में सी आर ओ अटैच की हुई होती है, ठीक है। सी आर ओ के अंदर आपको तीन जो है ना इस तरह से वो ये ग्राफ मिलेंगे, ठीक है, एक दो ये पीक्स मिलेंगे। ए जो है वो पहला पल्स आपको क्यों, पहला जो एक ट्रांसमिटेड पल्स है उसकी वजह से आपको ये पहली मिलती है, ये जो पल्स मिली है आपको ए। बी किस वजह से मिली, ये जो वेव यहाँ से रिफ्लेक्ट होकर गई ना, यहाँ से मिड से, ठीक है, इसकी वजह से आपको ये सेकंड पल्स मिली। और जो थर्ड है वो बाउंड्री से जो वेव्स रिफ्लेक्ट होकर गई उसकी वजह से मिली। अब नॉर्मली अगर ये ना होता, ये बीच में कैविटी ना होती, तो आपको ये बी वाला ग्राफ जो है वो यहाँ से ये ना मिलता, ठीक है। अच्छा, तो यहाँ पे जैसे आपको बी वाला ग्राफ ये नज़र आया मिड में, ठीक है, इसका मतलब ये कि यहाँ पर कहीं कुछ ऐसा हुआ कि जल्दी से यहाँ से सेंटर से मिड से कहीं से या आगे पीछे से ये रिफ्लेक्ट होकर वापस आई है, तो वहाँ पे कैविटी मौजूद है। तो इस तरह से बच्चों आप सिंपली आप इतना भी लिखने काफ़ी है कि इसको हम जो है वो यूज़ करते हैं मेटल्स के अंदर फाइंड करने के लिए, कोई किसी किस्म का कोई डिफेक्ट है तो उसको आप यूज़ करते हैं। सेकंड में आप क्लीनिंग ऑफ मेटल के लिए इसको इस्तेमाल करते हैं। क्लीनिंग ऑफ मेटल में आप क्या करते हैं बच्चों, एक टैंक होता है, उसमें हमने वाटर ऐड किया होता है और उसमें ultrasound waves को भेजते हैं, और वो मेटल जिसको हमने क्लीन करना है उसको इसके अंदर डाल देते हैं, ठीक है। तो उससे क्या होता है, जितने भी इसके अंदर एक्स्ट्रा कोई इम्प्योरिटीज़ वगैरह उसकी सरफेस के ऊपर पड़ी होती हैं, कोई किसी किस्म के डस्ट पार्टिकल्स हैं या कुछ और चीज़ है, कोई प्लास्टिक के पीसेज हैं, जो भी है वो सब चीज़ें इससे अलग हो जाती हैं, ठीक है। अच्छा, ये सेकंड मेथड है हमारे पास, ये सेकंड यूज़ है इसका, क्लीनिंग ऑफ मेटल्स, ठीक है। फिर से बता दूँ क्या करते हैं इसको, टब में पानी डालेंगे और उसके अंदर हमने अल्ट्रासोनिक वेव प्रोड्यूस करनी है, ठीक है, और इसके अंदर जो है वो डिवाइस, वो मेटल जिसको आपने क्लीनिंग करनी है जिसकी, उसको आप उसके अंदर ऐड कर देंगे, तो इस तरह से आप उसकी क्लीनिंग कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, अब ये जो क्लीनिंग होती है ना, ये एक प्रोसेस जिसको हम कैविटेशन कहते हैं, उसी प्रोसेस के थ्रू होती है, ठीक है। कैविटेशन क्या होती है जी, ultrasound wave जो हैं इस लिक्विड को वोलेटाइज करती हैं, ठीक है। वोलेटाइज का मतलब होता है लिक्विड से गैस में चेंज करना, सही है। वो बबल्स बनते हैं इसके इर्द गिर्द और वो बबल जो है वो ब्लास्ट करते हैं, तो इसके अंदर मौजूद आसपास जितने भी कुछ इजाफी चीज़ें होती हैं उसको साथ साथ वो निकालते जाते हैं, ठीक है। अभी हम इसको डिटेल से यहाँ पर डिस्कस करेंगे cavitation process क्या होता है। Next, to kill the micro organisms, ये तो आपको पता ही है पानी के अंदर मौजूद मुख्तलिफ जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं जैसे बैक्टीरिया है और बहुत सारे हैं, ठीक है, तो उनको किल करने के लिए भी आप इसका ultrasound waves का इस्तेमाल कर सकते हैं। लास्ट में ultrasound cavitation, ultrasound cavitation क्या होती है बच्चों, ज़रा बात गौर से सुनिएगा। आ, आप इसका अगर यूज़ की बात करें रियल लाइफ से, तो कई ऐसे लोग हैं जिनको बेली फैट का प्रॉब्लम होता है, ठीक है, तो वो इस ultrasound cavitation के थ्रू जो एक्स्ट्रा फैट्स हैं उसको रिमूव कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, बेसिकली ये क्या प्रोसेस है, किस तरह से होता है, इसमें ये होता है कि जो ultrasound waves होती हैं उसको लिक्विड के आप जो है वो सेंड करते हैं, ठीक है। ultrasound waves को आप लिक्विड में सेंड करते हैं। अब क्या होता है, वो लिक्विड को जल्दी से वोलेटा-, वोलेटालाइज करता है। वोलेटालाइज का मतलब क्या है, आपने वोलेटाइल लिक्विड का सुना होगा ना, एक ऐसा लिक्विड जो बड़ी जल्दी जो है वो लिक्विड से गैस बन के उड़ता जाए, जैसे स्प्रिट है हमारे पास, ठीक है, एक वोलेटाइल लिक्विड है। तो जो हमारे पास ultrasound waves होती हैं वो हम लिक्विड में सेंड करते हैं, ठीक है, तो वो क्या करती है, वहाँ पर जो लिक्विड है उसको जल्दी से स्पीड के साथ वोलेटालाइज करती है, यानी उसको गैस, गैस में चेंज करती है, लिक्विड को गैस में चेंज करती है, बबल्स बनना शुरू हो जाते हैं, ठीक है। अब बॉडी में जहाँ कोई लिक्विड के मॉलिक्यूल्स वगैरह मौजूद हैं, हमने ultrasound waves को सेंड किया, वहाँ पे बबल्स बनना शुरू हो गए। अब जो फैट के मॉलिक्यूल्स भी वहीं पड़े हुए हैं, वो बबल जो हैं वो ब्लास्ट करते हैं और साथ ही जो फैट्स के मॉलिक्यूल्स हैं उनको भी डिस्ट्रॉय करते हैं, एक फोर्स से लगाते हैं उसके ऊपर, उसको भी डिस्ट्रॉय करते हैं, ठीक है। और वो जो फैट्स के मॉलिक्यूल जब डिस्ट्रॉय होते हैं, ठीक है, तो वो उसका जो वेस्ट मटीरियल है वो फिर लिम्फेटिक सिस्टम के थ्रू बॉडी से एग्जिट कर दिया जाता है, ठीक है। तो बच्चों यहाँ पर मेन जो चीज़ आपने सीखनी है वो क्या है, cavitation process कैसा होता है कि इसमें जो लिक्विड होता है, ठीक है, वो लिक्विड के ऊपर ultrasound waves भेजी जाती हैं, वो वोलेटालाइज होता है, छोटे छोटे बबल्स बनाता है, वो बबल्स ब्लास्ट होते हैं, ब्लास्ट होके फैट्स के मॉलिक्यूल को भी डिस्ट्रॉय करते हैं, डिस्ट्रॉय करने के बाद उनको बॉडी से एग्जिट कर दिया जाता है। तो ये प्रोसेस जो है वो ultrasonic cavitation का आपने शायद देखा भी हो, ठीक है। ये मोस्टली जो हम यूज़ करते हैं वो, अ, बेली फैट को रिमूव करने के लिए, बॉडी फैट को रिमूव करने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं, ठीक है बच्चों। तो ये था हमारा आज का टॉपिक। अगर आपको कोई किसी किस्म की कन्फ्यूजन है या कोई क्वेश्चन है तो कमेंट सेक्शन के अंदर आप ज़रूर पूछ सकते हैं। अल्लाह हाफिज़।